गाइस कैसा हो कि जब पूरी फैमिली को एक ऐसा वरदान दिया गया हो जिसके अंदर हर मेंबर के पास मैजिकल पावर्स हो, जो कि सभी एक दूसरे की मदद करते हो, लेकिन उसी फैमिली के अंदर एक ऐसी लड़की जिसे मैजिक नहीं मिला हो, लेकिन फिर भी उसमें ये उम्मीद है कि वो सब कुछ ठीक कर देगी। गाइस ये मूवी हाल ही में रिलीज हुई है जिसका नाम Encanto है। मूवी की स्टार्टिंग में हम एक Mirabel नाम की लड़की को देखते हैं जो कि अपनी ग्रैंडमा यानी कि नानी अल्मा के साथ में बैठी थी। अल्मा यहाँ पे एक स्टोरी बताती है Mirabel को कि कैसे इस कैंडल ने अल्मा की पूरी लाइफ को बदल दिया। अल्मा और पेट्रो कपल हुआ करते थे जिनको तीन बच्चे हुए, लेकिन कुछ ही टाइम बाद में उस टाउन में वॉर छिड़ गई। इसी कारण पेट्रो और अल्मा को वहाँ से जाना पड़ा। पेट्रो ने अल्मा की जान बचाई और अल्मा अकेली रह गई। पेट्रो ने अपनी जान दी, इसी कारण नेचर ने अल्मा को एक बहुत ही बेहतरीन गिफ्ट दिया। वो कैंडल इतनी ज्यादा पावरफुल हो गई कि अल्मा को एक नया घर मिल गया। इसी के साथ में एक ऐसा शहर जिसके अंदर कभी भी अल्मा को कोई टच नहीं कर सकता। इस घर का नाम कसीटा रखा गया। वो मैजिकल कैंडल अल्मा के हर फैमिली मेंबर को गिफ्ट दिया करती थी। अब बारी थी Mirabel की। जब Mirabel को अगले दिन गिफ्ट मिलने वाला था, Mirabel अपनी नानी से वो कैंडल का प्रॉमिस लेके आगे बढ़ती है और उसी के बाद कहानी शिफ्ट हो जाती है प्रेजेंट टाइम में, यानी कि Mirabel अब एक बड़ी लड़की बन चुकी है जो कि बहुत जॉली किस्म की लड़की थी। वो अपने घर से बाहर निकलती है जहाँ पे Encanto के बच्चे उससे पूछती हैं कि तुम अपने फैमिली मेंबर्स को याद कैसे रखती हो और आखिर तुम्हारी फैमिली में कौन कौन है। जहाँ पे Mirabel अपनी पूरी फैमिली का इंट्रोडक्शन देती है कि उसका मैजिकल घर जिसका नाम कसीटा है। अल्मा यानी कि नानी के तीन बच्चे थे, पेपा, जूलियट और ब्रूनो। पेपा के पास बारिशों की पावर्स थी कि वो अगर कहीं भी जाएगी तो हर जगह हरियाली होगी। जूलियट जो कि Mirabel की ही माँ थी, उनके पास पावर थी कि वो सबको ठीक कर सकती है। उनके दिए हुए स्वीट से किसी भी इंसान की बीमारी ठीक हो सकती है। पेपा और जूलियट दोनों के ही हस्बैंड नॉर्मल इंसान थे जो कि अब इस फैमिली का मेंबर बन चुके हैं। इसके बाद में Mirabel की दो बहनें हैं, लुइसा जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग है और उस पूरे शहर में लोगों की मदद करती है। दूसरी बहन का नाम है इसाबेल जिसे पावर्स मिली है फूलों की। वो जहाँ जहाँ जाएगी तो हर जगह फूल आ जाएंगे। और इसी के साथ में डोलोरेस, कैमिलो और एंटोनियो। डोलोरेस के पास पावर थी कि वो सब कुछ दूर दूर से सुन सकती है। कैमिलो के पास बॉडी चेंज करने की पावर थी और एंटोनियो को पावर मिलना बाकी थी। आज वो दिन था जब घर के अंदर एंटोनियो को पावर मिलने वाली थी। इसके बाद बच्चे फिर से पूछते हैं Mirabel से कि आखिर तुमने अपनी पावर नहीं बताई, तुम्हें आखिर क्या पावर मिली है। तब हम सभी को पता चलता है कि अल्मा बाहर आके Mirabel को बोलती है कि तुम ही वो बच्ची हो जिसे कोई पावर नहीं मिली है। सारे बच्चे सुन के एकदम चुप हो जाते हैं, यानी कि Mirabel ही उस फैमिली के सिर्फ एक मेंबर है जिसे इस मैजिकल कैंडल ने कोई वरदान नहीं दिया था। लेकिन फिर भी Mirabel बहुत खुश थी और अपने फैमिली मेंबर्स की मदद किया करती थी। Mirabel अपनी नानी से एक चांस और चाहती थी कि शायद उसे वापस चांस मिले और मैजिकल कैंडल उसे भी गिफ्ट दे, लेकिन सभी Mirabel को इग्नोर किया करते थे। इसी के साथ सभी एंटोनियो को ढूंढ रहे थे। Mirabel अपने रूम में जाती है तो उसे अपना छोटा भाई मिलता है एंटोनियो, जो कि सभी से डर रहा था कि क्या मैजिकल कैंडल उसे मैजिक पावर्स देगी या नहीं देगी। Mirabel कहती है कि तुम भी बहुत खास हो, तुम्हें भी बहुत अच्छा गिफ्ट मिलेगा। इसी के साथ Mirabel को पता था कि एंटोनियो को जानवर पसंद है। वो एक टॉय देती है एंटोनियो को और कहती है कि बाहर जाओ, ये तुम्हारा दिन है। यहाँ Encanto टाउन के सभी लोग कसीटा हाउस में पहुंच चुके थे।
और सभी वेट कर रहे थे कि एंटोनियो को क्या पावर मिलेगी। अल्मा यहाँ पे प्रे करती है और उसके बाद में एंटोनियो को आगे बुलाती है। एंटोनियो अपनी बहन Mirabel से बहुत प्यार करता था, इसी कारण वो उसे आगे बुलाता है ताकि वो उसके साथ आगे बढ़ सके। Mirabel बिना किसी को ध्यान में रखते हुए एंटोनियो के साथ आगे बढ़ती है। Mirabel को अपना पास्ट याद आता है। तब हम देखते हैं कि Mirabel ने जब बचपन में डोर ओपन किया था तो वो डोर गायब हो चुका था, जिसके बाद अल्मा यानी कि ग्रैंड माँ Mirabel को अच्छी लड़की नहीं मानती थी क्योंकि उसे कोई पावर्स नहीं मिली। और अब टाइम था एंटोनियो का। एंटोनियो ने जैसे ही दरवाजे को ओपन किया तो मैजिकल कैंडल ने उसे पावर दी जानवरों से बात करने की, क्योंकि एंटोनियो को यही बहुत पसंद था। देखते ही देखते सभी इस सेलिब्रेशन में मशगूल हो गए और सभी बहुत खुशी से एंटोनियो का गिफ्ट सेलिब्रेट करने लगे। सभी लोग फैमिली फोटो क्लिक करवाते हैं, लेकिन कोई भी Mirabel को अपने पास नहीं बुलाता। यहाँ Mirabel जब घर के अंदर थी तो उसे अपने घर के ग्राउंड के अंदर कुछ दरारें दिखने लगती है और इसी के साथ में मैजिकल कैंडल के ऊपर भी खतरा दिखाई देने लगता है। वो तेजी से भागती है सेलिब्रेशन के अंदर और सबसे पहले अपनी नानी को बताती है कि जल्दी चलिए, कसीटा में दरारें आ रही है। नानी और पूरी फैमिली जब आके देखते हैं तो घर में कुछ भी नहीं हुआ था। इसी कारण नानी यहाँ पे Mirabel पे बहुत गुस्सा करती है कि तुम झूठी लड़की हो, आखिर तुम सबके सेलिब्रेशन में क्यों दरार डाल रही हो, घर को कुछ भी नहीं हुआ है और आने वाले टाइम में भी कुछ नहीं होगा। Mirabel रो धो के वहाँ से चली जाती है। Mirabel की मॉम जूलियट उसे समझाती है कि कोई बात नहीं बेटा, तुमने जो भी देखा होगा ये एक वहम है। Mirabel कहती है कि मैंने अपनी आंखों से सब कुछ देखा है, आप बिलीव क्यों नहीं करते हैं। रात होने पे Mirabel इसकी सच्चाई जानने के लिए कैंडल के पास जाती है, जहाँ पे उसे नानी की आवाजें आने लगती है। नानी यहाँ पे अपने हस्बैंड पेट्रो से बात करने की कोशिश करती है और कहती है कि आज Mirabel को घर में दरारें आती हुई दिखी, तुम मेरी मदद करो इस घर को वापस से सही करने में। Mirabel को लगता है कि नानी बहुत परेशान है और कैंडल के मैजिक में कोई ना कोई फेरबदल हुआ है, मुझे इस मैजिक को ठीक करना पड़ेगा। Mirabel रेडी हो जाती है इस कैंडल को ठीक करने के लिए कि मैं मैजिक को कैसे ठीक करूं, लेकिन Mirabel को तो पता ही नहीं था कि आखिर करना क्या है। इसलिए Mirabel को लगता है कि उसे डोलोरेस के पास जाना चाहिए, उसने जरूर कोई ना कोई बात सुनी होगी। लेकिन डोलोरेस के भेस के अंदर तो कैमिलो था। बाद में डोलोरेस आने के बाद बताती है कि तुम्हें शायद लुइसा से पूछना चाहिए, वो कल से मैजिक के बाद में कुछ परेशान लगने लगी है। यहाँ सभी लोग टेबल पे बैठे थे, जहाँ बार बार Mirabel लुइसा से बात करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन नानी Mirabel को अपने पास बिठा लेती है। नानी यहाँ पे बताती है कि जल्दी इसाबेल को देखने के लिए आने वाले हैं और हमें उसके लिए अच्छी खासी प्रिपरेशन करनी है। यहाँ पे Mirabel टाइम देख के सीधा लुइसा के पास पहुंच जाती है और उसे बार बार पूछती है कि क्या तुम्हें कल मैजिक होने के बाद में कुछ अजीब सा लगा है। पहले तो लुइसा ध्यान नहीं देती है, लेकिन उसके बाद में Mirabel को कहती है कि अच्छा हुआ जो तुम आ गई हो, कल से मुझे बहुत अजीब लग रहा है। कल जब से तुमने कहा है कि मैजिक पे कुछ असर हुआ है और कसीटो के ऊपर दरारें आई है, तब से मेरी पावर्स कम हो गई है, मैं कुछ भारी सामान नहीं उठा पा रही हूँ। तब यहाँ पे Mirabel अपने मुंह से कह देती है कि उसके पास कोई विजन आए थे जिसके अंदर घर टूट रहा था। ये बात सुन के तो लुइसा और ज्यादा टेंशन में आ जाती है, लेकिन फिर भी लुइसा यहाँ Mirabel को गले लगाती है और वहाँ से चली जाती है कि शायद सब जल्द ही ठीक हो जाए। लुइसा यहाँ पे Mirabel को ये भी बताती है कि आखिरी बार इस घर को टूटते हुए ब्रूनो मामा ने देखा है, अगर तुम्हें कुछ पता ही लगाना है तो तुम्हें ब्रूनो मामा को ढूंढना पड़ेगा, वो तुम्हें सब कुछ बता देंगे। लेकिन कसीटा के अंदर से ब्रूनो को काफी टाइम पहले ही निकाल दिया गया था। इसी बात की सच्चाई जानने के लिए अब Mirabel पहुंच जाती है ब्रूनो के रूम में, जहाँ पे रेत के अलावा और कुछ भी नहीं था और सीधा जाके Mirabel नीचे गिरती है, जहाँ उसे ऊपर हजारों सीढ़ियाँ दिखती है। फिर भी कैसे तैसे करके Mirabel ऊपर पहुंचती है और एक बड़ी सी खाई पे जंप करती हुई दूसरी तरफ पहुंचती है। वहाँ भी उसे तहखाने का एक दरवाजा मिलता है। अंदर जाने पे उसे रेत के अंदर कुछ क्रिस्टल्स मिलते हैं, ऐसे चमकीले क्रिस्टल जो कि किसी की इमेजिनेशन हो। यहाँ पे Mirabel को खुद का फेस दिखाई देता है, यानी कि कसीटा का घर टूटने के पीछे खुद Mirabel है। जैसे ही Mirabel क्रिस्टल को जोड़ती है तभी वहाँ पे सारी चीजें गिरने लग जाती है। कैसे तैसे करके Mirabel उन क्रिस्टल्स को लेके बाहर आ जाती है। यहाँ पे लुइसा ने अब Mirabel की शिकायत नानी से कर दी थी कि Mirabel मुझे कुछ उल्टा सीधा बोल रही है कि मेरी पावर्स खत्म होने वाली है और इन सब के पीछे Mirabel है। अब यहाँ पे नानी Mirabel को डांटने लगती है कि तुम आखिर क्यों इन सबको परेशान कर रही हो और अच्छा होगा कि तुम इस घर से चले ही जाओ। Mirabel बड़ी परेशान होकर अपने रूम में चली जाती है और वो वापस से क्रिस्टल को इकट्ठा करने की कोशिश करती है। यहाँ बीच में उसकी आंट पेपा भी आती है जो कि कहती है कि आज इसाबेल का रिश्ता होने वाला है तो हमें जल्दी से सारी प्रिपरेशन करनी चाहिए। यहाँ पे Mirabel ब्रूनो के बारे में पूछती है पेपा से, जहाँ पेपा और उसके हस्बैंड दोनों भड़क जाते हैं कि कोई भी इस घर में ब्रूनो का नाम नहीं लेगा। ब्रूनो बहुत ही अपशकुनी था, वो जब भी बोलता था या फिर जब भी फ्यूचर देखता था तो कुछ बुरा ही बोलता था। उसने इतना गंदा फ्यूचर देखा कि हमारी पूरी शादी बर्बाद हो गई, लोगों के साथ बहुत बुरा होता था। इसी कारण नानी ने ब्रूनो को घर से बाहर निकाल दिया और अब कोई भी उनका नाम नहीं लेता है। इधर अब सभी लोग मैरियानो का वेट कर रहे थे जो कि इसाबेल के लिए रिश्ता लेके आने वाला था। इसाबेल ने जब सारे क्रिस्टल को एक साथ कलेक्ट किया तो उसे एक डबल मिरर दिखाई दिया क्रिस्टल में, यानी कि एक तरफ तो पूरा घर जो कि कसीटा टूट चुका है उसके पीछे Mirabel है और जब कसीटा जुड़ा हुआ है तब भी Mirabel ही है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। इसी टाइम पे यहाँ Mirabel के फादर आ चुके थे जो कि सारी बात सुन चुके थे कि अगर कसीटा टूटेगा तो उसके पीछे Mirabel है। तो Mirabel के फादर कहते हैं कि बिल्कुल चुप रहना, ये बात किसी को मत बताना, जो भी भविष्यवाणी हुई है ये अपनी तक रखना। लेकिन ये सारी बातें डोलोरेस सुन चुकी थी जो कि अपनी पेट में कभी बात नहीं रखती। डिनर टेबल पे डोलोरेस ने ये बातें सबको बता दी। सभी एकदम से डरने लग गए कि Mirabel के कारण कसीटा टूट जाएगा। इधर यहाँ पे मैरियानो भी पहुंच चुका था, लेकिन देखते ही देखते वो क्रिस्टल प्लेट सभी के सामने आ गई और यहाँ पे सारा सच भी बाहर आ गया, जहाँ नानी को पता चलता है कि भविष्यवाणी Mirabel के लिए की गई है। शहर के सारे लोग भी आते हैं जो कि पूछते हैं कि आखिर आप लोगों के मैजिक के साथ में क्या हो रहा है, क्या यहाँ पे सब कुछ ठीक तो है ना। नानी सारी बात संभालती है। तभी यहाँ Mirabel देखती है कि कुछ चूहे इन क्रिस्टल्स को लेके कहीं जा रहे हैं जो कि एक पेंटिंग के पीछे चले जाते हैं। Mirabel भी उसी पेंटिंग के अंदर जाती है जहाँ उसे ब्रूनो दिखाई देता है। ब्रूनो को पीछा करते हुए Mirabel ब्रूनो के कमरे तक पहुंच जाती है, जहाँ पे ब्रूनो Mirabel को कहता है कि आखिर तुम यहाँ पे क्यों आई हो। Mirabel ब्रूनो को सब कुछ बताती है कि आखिर उसके साथ में क्या चल रहा है। Mirabel को ये भी पता चलता है कि ब्रूनो कभी घर छोड़ के गया ही नहीं था, बल्कि वो तो हमेशा से इसी घर में छुपा हुआ था, सभी लोगों के पास में था। उसे इसलिए बेदखल कर दिया गया था क्योंकि वो गलत फ्यूचर दिखा करता था। Mirabel अपने मामा की ऐसी हालत देख के बहुत परेशान हो जाती है और उसके बाद में ब्रूनो को कहती है कि आप फिर से फ्यूचर देखिए, मैं जानना चाहती हूँ कि आखिर क्या क्या हुआ। पहले तो ब्रूनो मना कर देता है कि नहीं, मैंने ये सब करना छोड़ दिया है और उसके लिए मुझे बहुत बड़ी जगह चाहिए। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे एंटोनियो भी आ जाता है जो कि Mirabel और ब्रूनो को कहता है कि आप लोग मेरे कमरे में चल सकते हैं। Mirabel ब्रूनो से बहुत रिक्वेस्ट करती है कि आप प्लीज इस फ्यूचर को अच्छे से देखिए और मुझे बताइए कि आखिर आगे क्या कर सकते हैं हम लोग। यहाँ नानी जूलियट को कहती है, यानी कि Mirabel की माँ को कि अपनी बेटी को संभाल के रखो, तुम्हारे कारण इजाबेल का रिश्ता टूट गया है। वहीं दूसरी तरफ अब ब्रूनो फ्यूचर देखना स्टार्ट करता है, जहाँ पे वो कुछ रिचुअल्स करता है और धीरे धीरे उसके सामने विजुअल्स आने लगते हैं कि ये पूरा कसीटा टूट जाएगा, वो भी Mirabel के कारण। लेकिन Mirabel कहती है कि प्लीज आगे देखो, क्योंकि ब्रूनो कहता है इसके आगे मैं नहीं देखूंगा। आगे फ्यूचर देखने पे ब्रूनो को पता चलता है कि ये कसीटा वापस भी ठीक हो सकता है और उसका कारण भी Mirabel ही होगी, लेकिन इस घर को जोड़ने के लिए Mirabel को किसी को गले लगाना पड़ेगा। विजन्स क्लियर होने पे पता चलता है कि Mirabel को इसाबेल को गले लगाना है। हालांकि इस टाइम तक Mirabel और इसाबेल के बीच बहुत झगड़ा चल रहा था, लेकिन फिर भी घर को बचाने के लिए Mirabel अब तैयार हो जाती है अपनी ही बहन इसाबेल को गले लगाने के लिए। ब्रूनो कहता है कि मैं वापस आऊंगा, लेकिन जब तुम ये घर पूरा जोड़ लोगी तब आऊंगा। यहाँ Mirabel अपनी बहन इसाबेल के पास जाती है उसे गले लगाने के लिए कि जैसे वो अपनी बहन को गले लगाएगी तो कैंडल वापस से स्ट्रांग हो जाएगी और सभी की पावर्स वापस आ जाएंगी। लेकिन इसाबेल बहुत गुस्से में थी। उसका गुस्से का कारण ये था कि उसकी शादी टूट गई थी। लेकिन बाद की बातों में पता चलता है कि इसाबेल खुश थी कि वो मैरियानो को कभी पसंद ही नहीं किया करती थी, और अब जब Mirabel के कारण वो रिश्ता टूट गया है तो इसाबेल बहुत खुश है। खुश होने के कारण Mirabel के पास और पावर्स आती है, अलग अलग फ्लावर्स और कलर्स की भी। अब जब ये दोनों खुश होते हुए गले मिलते हैं तो कैंडल की लॉ भी एकदम सही हो जाती है, क्रैक्स भी हर जगह से हील हो जाते हैं और ये दोनों लड़कियां नानी के पास आती है। लेकिन नानी जोर जोर से चिल्लाने लगती है कि Mirabel ये सब तुम्हारी झूठी कहानियां हैं, तुम इस मैजिक को और ज्यादा खराब करती जा रही हो, अगर लॉ बुझ गई तो इन सब के पीछे तुम ही होगी। Mirabel को सुनते हुए बहुत देर हो जाती है, जिसके कारण अब Mirabel भी भड़क जाती है कि आप कभी मुझसे प्यार करती ही नहीं थी, बल्कि ब्रूनो मामा को भी आपने ही घर से निकाला था, अगर मेरे पास मैजिक नहीं है तो क्या आप मुझसे प्यार नहीं करेंगी। और इन दोनों के झगड़े के कारण कसीटा के अंदर दरार आनी शुरू हो जाती है। ये दरारें पूरे शहर तक आ जाती है। देखते ही देखते कसीटा काफी ज्यादा टूटने लग जाता है। कसीटा जो कि ये मैजिकल घर था, अपने मेंबर से बहुत प्यार किया करता था, इसी कारण सारे मेंबर्स को वो बाहर निकाल देता है। इजाबेल और कैमिलो ऊपर चढ़ते हैं Mirabel की मदद करने के लिए, क्योंकि Mirabel यहाँ से जाके सीधा कैंडल को बचाती है। लेकिन यहाँ कैमिलो और इजाबेल की पावर्स काम नहीं करती और वो दोनों नीचे गिर जाते हैं। कैसे तैसे करके Mirabel उस कैंडल को बचा लेती है और आखिर में कैसे तैसे कसीटा में बची हुई जान से वो Mirabel को बचा लेता है ये घर। लेकिन वो लॉ बुझ चुकी थी। यहाँ जूलियट अपनी बेटी Mirabel के पास आती है और उसे समझाती है कि कोई बात नहीं, अब जो हो चुका है वो हो चुका है। लेकिन सभी लोग Mirabel पे गुस्सा करने लगते हैं कि Mirabel के कारण ये पूरा घर, इतने सालों पुराना घर, मैजिकल घर अब टूट चुका है, जिसके पीछे सिर्फ और सिर्फ Mirabel है। Mirabel रो धो के सीधा ऐसी जगह पे पहुंचती है जहाँ उसे कोई नहीं ढूंढ सकता। तब नानी को याद आता है कि Mirabel कहाँ बैठी होगी। ये वही रिवर है जहाँ पे सालों पहले अल्मा और पेट्रो एक साथ हुआ करते थे और यही वो जगह है जहाँ पे इन्हें कैंडल मिला था। नानी यहाँ पे Mirabel से माफी मांगती है। इसी के साथ में Mirabel भी नानी से माफी मांगती है कि मैंने जो भी किया बहुत गलत किया। यहाँ पे नानी अपनी पूरी स्टोरी बताती है कि कैसे वो अपने हस्बैंड के साथ बहुत खुशी खुशी रहा करती थी। उन्होंने तीन बच्चों को जन्म दिया। वॉर छिड़ने के कारण पेट्रो ने अपनी जान कुर्बान कर दी और उसके बाद नेचर ने उन्हें ये गिफ्ट दिया। इतने सालों से हर बच्चे को गिफ्ट मिलता आ रहा था, लेकिन Mirabel को जब ये गिफ्ट नहीं मिला तो नानी ने Mirabel के साथ पार्शियलिटी की। इन सारी चीजों से नानी ने Mirabel से माफी मांगी। आखिर में आके Mirabel ने नानी को माफ किया और दोनों बहुत खुशी खुशी आगे बढ़ने लगे। देखते ही देखते उन्हें एक गोल्डन बटरफ्लाई मिलने लगी। Mirabel समझ चुकी थी कि अब सारी चीजें ठीक हो जाएंगी और बहुत सारी बटरफ्लाईज इनके आसपास आ जाती है। तभी यहाँ ब्रूनो आता है जो कि अपनी माँ को देखता है और कहता है कि क्या अब यहाँ पे सब कुछ ठीक चल रहा है। तो अल्मा भागती हुई आती है और सीधा ब्रूनो को गले से लगा लेती है क्योंकि अल्मा ने ब्रूनो के साथ अच्छा नहीं किया था। अब ये तीनों अपने घर कसीटा पहुंचते हैं जहाँ पे अब तक हर चीज टूटी फूटी थी, लेकिन फिर भी Mirabel कहती है कि हम लोग मिलके इस घर को बनाएंगे। मैजिक इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बल्कि हमारा एक साथ रहना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Mirabel अपने सारे फैमिली मेंबर को बुलाती है और कहती है कि हम सभी एक दूसरों की मदद करेंगे। देखते ही देखते यहाँ पे Encanto टाउन का हर एक मेंबर आ चुका था क्योंकि इस मैजिकल फैमिली ने इतने सालों से इस पूरे टाउन की बहुत मदद की थी। सभी लोग मिलके एक दूसरे का हाथ बढ़ाते हैं और इस घर को पूरी तरीके से बना देते हैं। हम देखते हैं कि यहाँ पे डोलोरेस मैरियानो को पसंद करती है और इन दोनों की लाइफ भी स्टार्ट हो जाती है। अब फाइनली जब Mirabel के कहने से ये पूरा घर बन चुका था तो डोर नॉब लगाने की बारी भी Mirabel की थी। सभी लोग Mirabel पे बिलीव करते हैं और उसे डोर नॉब देते हैं। जैसे ही Mirabel डोर नॉब लगाती है और डोर ओपन करती है तो पूरा का पूरा कसीटा का मैजिक वापस आ चुका था। कसीटा के घर में मैजिक था और इसी के साथ लोगों में भी मैजिक आ चुका था। हर फैमिली मेंबर के पास उनकी पावर्स थी। इसी के साथ ये फैमिली वापस इकट्ठा होती है और इस बार दो मेंबर और ऐड थे, यानी कि Mirabel और ब्रूनो। यहाँ ये शानदार मैजिकल फैमिली की मूवी यहीं पे एंड होती है। तो गाइज आप सभी लोगों को कैसी लगी ये मैजिकल मूवी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।